हेलो एवरीवन, EAD परिवार में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। सभी स्टूडेंट जल्दी से लाइव बनेंगे। सभी स्टूडेंट जल्दी से लाइव बनते हैं और चलिए आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। तो हम लोग यहाँ 100 क्वेश्चंस तक लास्ट में सॉल्यूशन कर चुके हैं। हम यहाँ 100 तक क्वेश्चन कर चुके हैं। तो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं 101 से। आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 101 से। तो सवाल ये दिया है, there are number of digit. Numerical तो इस पेपर में थे ही नहीं, पूरे में वही थ्योरी वाली कहानी है, वही इनकरेक्ट वाला करेक्ट वाला, उसी पर बेस्ड है सब चीज़ें। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या देना है बेटा कि there are number of digit in a binary number system, answer please. तो आपको ऐसे मुश्किल पेपर अगर आता है तो ये आदत बनानी चाहिए कि जो चीज़ें आसान हैं वो एकदम परफेक्टली आप करें। तो there are number of digit की जब बात करते हैं, यस, तो यहां पर क्या है, 2, 0 एंड 1, ये कहानी बन जाती है। तो बस ऐसे सवाल को बेटा चूकना नहीं है, क्योंकि अगर पेपर मुश्किल है तो आपको एक एक दो दो ऐसे सवाल मिलेंगे बीच बीच में जो बहुत आसान है, तो इन नंबर को इकट्ठे करना है। Which of the following applications use shunt DC motor, बताइए जी। तो अब देखिए हमें इसके लिए थोड़ा सा ये सोचना था, शंट मोटर में स्टार्टिंग टॉर्क जब आप बात करते हैं तो बेटा वो कम होता है, और इस मोटर को जाना जाता है कांस्टेंट स्पीड के वजह से होता है, बिल्कुल होता है, राइट। किसकी वजह से जाना जाता है? कांस्टेंट स्पीड की वजह से जाना जाता है। अच्छा जी, और सीरीज मोटर को जाना जाता है उसके हाई स्टार्टिंग टॉर्क के कारण। तो हमें यह देखना था कि होइस्ट एंड एलिवेटर, तो एलिवेटर्स के लिए तो स्टार्टिंग टॉर्क शुरुआत से ही ज्यादा चाहिए होता है, क्यों? लोड पर ही स्टार्ट होता है, और इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव यानी ट्रैक्शन में सीरीज मोटर फेवरेट है।
तो बेटा यहां पर हमें यह दिमाग में रखना था कि देखिए बी सी एंड डी तो गया गायब, अब क्या बचता है, मिलिंग मशीन। तो यहां पर बेटा हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए, यानी कि शंट डीसी मोटर हमारा सही आंसर आएगा। चलिए जी यहां पर आ जाइए। सर्दी तो भयंकर है भाई, भयंकर सर्दी। Is the luminous flux received by a surface per unit area. बताइए जी, surface per unit area, luminous flux phi, luminous flux received per surface area, ये क्या होगा बताइए। हाँ यार क्लास तो डेली लेनी थी कल तो यार मैं भाई देखो बताऊं आपको सच, आपसे क्या झूठ बोलना, कल तो यार मैं क्लास तो लेने आया था, लेकिन फिर भाई मैडम ने कहा कि मुझे मोमोज खाने हैं, तो भाई हम मोमोज लेने चले गए। तो अब इसमें भाई कुछ चीज़ें परिवार की भी इम्पोर्टेंट थी, तो मैं मोमोज लेने, कुछ फास्ट फास्ट फूड कभी-कभी खाते पीते हैं तो लेने चला गया, इसलिए क्लास में, तो इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं आपसे, ठीक है। तो फाइव बाई ए, तो फ्लक्स पर यूनिट एरिया, तो बेटा ये फॉर्मूला क्या है, ये होता है आपका इल्यूमिनेशन के लिए फॉर्मूला। क्या है, इल्यूमिनेशन के लिए formula, flux per unit area, ठीक है, हो गया। क्या है ये इल्यूमिनेशन के लिए भाई। नेक्स्ट आगे, आगे चलेंगे। देखिए, देखिए बहुत बढ़िया सवाल है। Select from the following option the incorrect use of ash of steam power plant. जो राख निकलती है, जो राख निकलती है भाई स्टीम पावर प्लांट में कोयला जलेगा तो राख बनेगी। तो विकल्पों में से आपको वो ऑप्शन सेलेक्ट करना है जो ऑन इनकरेक्ट है। क्या है बेटा, इनकरेक्ट ऑप्शन को पिक करना है। बताइए जो जल्दी से, इनकरेक्ट ऑप्शन को पिक करना है। तो एक ऑप्शन आपका आता है कि ash is used in the production of concrete, ये बिल्कुल सही बात है। कंक्रीट के प्रोडक्शन में, देखो कंक्रीट में, सीमेंट के प्रोडक्शन में, इन सब के लिए तो जो पावर प्लांट से कोयला जल के जो ऐस यानी राख निकलते वो इस्तेमाल होती है। इसलिए कई बार आपने देखा होगा कि थर्मल पावर प्लांट के पास में, सुन लीजिए जरा, थर्मल पावर प्लांट के पास में सीमेंट इंडस्ट्री लगाने वाले थोड़ा ज्यादा पसंद करते हैं कि इंडस्ट्री को वहां लगाइए ताकि वो एस कंटेंट, क्योंकि वो उड़ता भी है भाई, तो वो उड़कर थोड़ा बहुत अपना यहाँ पहुंच जाए जिससे सीमेंट बनेगा तो अच्छा रहता है। तो यूज इन ये कंक्रीट सीमेंट, इसमें from the ash metal such as ferrous, silicon and titanium can be recovered. लेकिन जरा एक बात सोचो, डी कह रहा है कि they are use treating neutral soil, ये एक्चुअली नेचुरल सॉइल है, which increase yield of wheat और शुगर केन। भाई जो राख निकल के आती है, कौन सा तुम इसे जैविक खाद समझ के अपने गन्ने के खेत में या गेहूं में डालते हो? मतलब मेरे हिसाब से ये सवाल बड़ा नॉर्मली सा, इसके लिए किसी नॉलेज की एक्स्ट्रा जरूरत ही नहीं थी, बस आपको पढ़ना मात्र था कि अगर मुझे सी में डाउट भी है, सपोज मुझे सी का नहीं पता, अच्छा, तो मैं डी पर दिमाग लगाता कि यार मैंने तो कभी ऐसा ना देखा ना सुना। भाई नॉर्मली हम क्या करते हैं कि जो गाय भैंस गोबर करती है हम उसे प्रीफर करते हैं, जो <clears throat> कूड़ा करकट इकट्ठा करके हम खाद बनाते हैं उसे हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमने ये स्टीम पावर प्लांट की राख को तो ऐसे कभी नहीं किया, तो हमने कहा जी तो बेकार है, अच्छा नहीं है, तो यानी कि ये हमारा सही ऑप्शन बेटा डी हो जाता। तो सवालों को कहानी के रूप में बस पढ़ना था आपको, कहानी के रूप में पढ़ते हुए चलना था और उसी के हिसाब से बेटा आपको ऑप्शन पिक भी करना था, आपको ये नहीं था। देखो कुछ बीच बीच में, तभी मैं बोल रहा हूं कि इस बार के पेपर में एक चीज बड़ी खास चीज थी, वो ये थी कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट या सबसे अच्छा रिजल्ट वही बच्चा या उसी बच्चे ने एग्जाम पास किया है जिसने सवाल को ध्यान से पढ़ा है। तो यहां नॉलेज के साथ साथ में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते समय प्रेजेंस ऑफ माइंड क्या है वो बहुत जरूरी था। प्लीज नेक्स्ट चलेंगे। एक प्रकार का स्विच है, इनमें से कौन सा एक प्रकार का स्विच है जिसके संपर्क ट्यूब में रखे पारे की स्थिति से खुलते या बंद होते हैं? बताइए जी, बताइए जी कि एक प्रकार का स्विच है जिसके संपर्क ट्यूब में रखे पारे की स्थिति से खुलते या बंद होते हैं। तो देखो एक स्विच है बेटा, देखो इंटरमीडिएट स्विच का इससे कोई लेना देना नहीं, आप इस तरह का एक, एक अभी सिंबल आएगा, इस तरह का स्विच का कोई लेना देना नहीं था, शिफ्ट स्विच का कोई लेना देना नहीं था, सेलेक्टर स्विच का कोई मतलब नहीं था। देखो फ्लोट स्विच मरकरी है, ये फ्लोट स्विच है जिसमें पारा यानी कि मरकरी रहती है, तो ये फ्लोट यानी तैरता हुआ स्विच, तो ये क्या होता है फ्लोट स्विच।
नेक्स्ट चलिएगा, निम्नलिखित में से कौन डीजल बिजली संयंत्रों की तुलना में गैस टरबाइन बिजली संयंत्रों का लाभ नहीं है? अब क्या है देखो सवाल को पढ़ो, नोट इस्तेमाल किया है, नॉट एन एडवांटेज, एडवांटेज नहीं है किसका? गैस टरबाइन पावर प्लांट का। बताइए जी क्या एडवांटेज नहीं है गैस टरबाइन पावर प्लांट, बताइए भाई। तो हमें बताना है कि एडवांटेज नहीं है। अच्छा जी, तो ऑप्शन ए कहता है poor quality fuel can be use. तो देखो गैस टरबाइन में बेटा पुअर यानी कि जो फ्यूल की क्वालिटी उतना मैटर नहीं करती, आपको तो जनरली गैस प्रोड्यूस करना है, लेकिन डीजल में तो डीजल ही चलाएँगे ना भाई, वहाँ तो मैटर करती है। अच्छा, यानी कि ये बात तो सही है, ये बात सही है। फिर देखिएगा नेक्स्ट आगे बढ़ी, गुड प्लांट लोड एफिशिएंसी। तो जब हम गैस प्लांट की बात करते हैं, गुड प्लांट लोड एफिशिएंसी, तो गैस टरबाइन पावर प्लांट की एफिशिएंसी उतनी ज्यादा नहीं है, क्योंकि कई स्टेज में लॉसेस होता है, कई अलग-अलग स्टेज में लॉसेस होता है, तो यहाँ पर आ जाता है गुड प्लांट लोड एफिशिएंसी। लेकिन फिर ये भी है लेस स्पेयर रिक्वायरमेंट और कैपिटल कॉस्ट कंसिडरेबली लेस, किसका भाई? गैस टरबाइन का। अब गैस टरबाइन पावर प्लांट को आप कम स्पेस में भी डिजाइन कर सकते हो, बट बढ़िया है। दूसरी चीज ये है कैपिटल कॉस्ट भी कम है इसमें as compare to diesel power plant. लेकिन प्लांट एफिशिएंसी क्योंकि कई स्टेज में लॉसेज है, यहाँ क्या है डीजल इंजन चला है, जनरेटर लगा और घुमा दिया, लेकिन यहाँ पर कई अलग-अलग स्टेजेस में <clears throat> लॉसेस है, तो यहाँ पर हमें पिक करना था बेटा ये बी। नहीं, आईटीआई वालों को इसलिए मैंने क्लास नहीं ली, दो दिन की छुट्टी थी सत्ताईस और अट्ठाईस, उन बच्चों का धरना प्रदर्शन देने का कुछ प्लान था, और मैंने तो कहा भी है यार कि बढ़िया बात है, धरना वरना देने से भर्ती आती है तो दे लो। लखनऊ में अट्ठाईस तारीख को धरना था, तो मैंने सत्ताईस अट्ठाईस दो दिन की छुट्टी रखी थी उन बच्चों की। लेकिन वहाँ तो वही है कि बच्चे को कितना भी बोलो, जब भर्ती आती है तो लाखों फॉर्म भरते हैं, लेकिन वहाँ ऐसे इनिशिएट जब कोई करता है या कोई धरना वगैरह होता है तो वहाँ पहुँचते ही नहीं बच्चे, फिर वो अपना बेकार रह जाता है। तो जरूरी है यार कि अगर कोई ऐसी एकजुटता आप लोगों ने एक बार भी दिखा दी होती ना, पहले आपने किया था तब भी ऐसे बहुत लिमिटेड वही 100-200 लोग पहुंच पाए, अभी बच्चे अरेंज कर रहे हैं धरना देने की अपना प्रयास था, वहाँ वहाँ बच्चे ही नहीं पहुंच रहे। तो नौकरी तो सबको चाहिए, लेकिन वो घर में बैठे बैठे चाहिए, अपना विरोध जताने का अपना ये नहीं है। सबको लग रहा पता नहीं डंडे पड़ जाए, पता नहीं कितनी सर्दी हो जाए, जाना चाहिए यार तुम लोगों को जो आसपास के, एटलीस्ट उन्हें तो जाना ही चाहिए। चलो आ जाओ भाई, निम्नलिखित में से किस आ, क्या दिया, स्थिति आधारित रखरखाव रणनीति के रूप में भी जाना जाता है। देखिए एक होती है बेटा प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, यानी कि कुछ खराबी आने से पहले ही हम लोग इसे देख ले भाई। एक हमारे रूटीन में है, रूटीन मेंटेनेंस होती है जिसे हम समय समय पर चेक करते रहते हैं कि कोई खराबी ना आए, अपना समय समय पर हम चेक करते रहते हैं। प्रिवेंटिव, प्रोएक्टिव मेंटेनेंस और रिएक्टिव मेंटेनेंस। जनरली अगर देखा जाए तो जो कंडीशन बेस्ड मेंटेनेंस स्ट्रेटजी है कि जिसमें कुछ कंडीशन लगा दें, क्या करें, जिसमें कुछ कंडीशन लगा दें, जैसे कि भाई अगर तुम अलग-अलग अलग-अलग तरीके से आप समझ सकते हैं। और देखिए इसके लिए आपको एक किताब पढ़नी पड़ेगी, अगर इस तरह के, क्योंकि मेंटेनेंस के क्वेश्चंस देखे गए हैं बेटा, तो इसके लिए आपको एक किताब पढ़नी पड़ेगी, installation maintenance and repair of electrical machine and equipment, installation maintenance and repair of electrical machine and equipment, ये किताब होती है जिसमें मेंटेनेंस की चीजें दी गई है और ELECTRICAL को बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। तो प्रिवेंटिव तो नहीं है, देखो होता है प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस जिसमें कुछ कंडीशन लगा दी जाती है, जैसे अगर आप ये करेंगे तो तब जाकर ये होगा, अगर आप इस मशीन को इस रेटिंग पर चलाएंगे तो इसमें तब जाके, अ, प्रॉब्लम आ जाएगी। तो एक इस तरह की जो कंडीशन लगाकर हम मेंटेनेंस स्ट्रेटेजी अपनाते हैं तो ये आती है अपनी प्रिडिक्टिव। नेक्स्ट आता है कि out of the following select the correct application of offline UPS, जो अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई देता है ना, कंप्यूटर में भी लगा है ये यूपीएस, तो इसका मतलब बताइए क्या है, बताओ जल्दी से। Offline UPS, induction motor drive, क्या यूपीएस का काम इंडक्शन मोटर को ड्राइव करना है? तो आपको देखना है कि इमरजेंसी पावर सप्लाई करना, क्या करना, इमरजेंसी पावर सप्लाई करना। लाइट चली जाएगी तो ये एकदम से शटडाउन सिस्टम को नहीं होने देगा। तो ऐसे सवाल बेटा गलत नहीं करने थे आपको, तो हो गया। देखिए ये नेक्स्ट चलेंगे। Which of the following is not the reason why mechanical handling of coil is preferred over manual handling in a steam power plant? हम मैनुअल कोयले की हैंडलिंग करें, इससे बढ़िया हमने मैकेनिकली वे अपनाया। तो अब देखो जरा इसमें क्या है। Capital cost of the preferred handling system is low. Option B कहता है can be easily started and can be economical adjusted according to the need, operation is easy and smooth, less labour is required. बताइए जी, यूपीएस की बात थी, खत्म हो गई। Mechanical handling of coil is preferred over manual handling in a steam power plant. Not the reason, कारण नहीं है, नॉट द रीजन। देखो एक बात बताओ, can be easily started and can be economical adjusted according to the need. अरे ये तो हमें नॉट ए रीजन देना है, तो ये तो बढ़िया है, मैनुअली में बढ़िया है, इजीली हैंडलिंग बढ़िया है। मैनुअल में बॉयलर तक लेके सर पे रख के, ऐसा कुछ समझिए, मैनुअली आपने उठाया रख के लेके गए आप, कुछ इस तरह का आप समझ सकते हैं। ऑपरेशन इजी एंड स्मूथ ये भी रहता है। और अगर आप मैकेनिकल हैंडलिंग कर रहे हैं तो लेस लेबर इज रिक्वायर्ड, ये भी सही है। तो नॉट द रीजन, हमें बेटा सवाल को प्लीज पढ़िए, नॉट द रीजन, देखो ये तीनों सही है, हमें बताना था कारण नहीं है। तो कारण देखिए, capital cost of the prefer handling system is low, तो ये हमारा कोई कारण नहीं बनता। तीन नीचे वाले तो कारण है, बढ़िया है, मैकेनिकल हैंडलिंग सिस्टम बढ़िया है, बेल्ट कन्वेयर रखा, कोयला डाला और चला दिया। Which of the following system is not used to distribute power to a consumer? बताना जरा। फिर अब इनमें से भी चार ऑप्शन है, तो हमें चार ऑप्शन में से रिलेटिव ऑप्शन देखना है। तो हमें क्या देना है, नॉट यूज्ड, और एग्जाम में पहले लिख देता है जो सबसे बढ़िया ऑप्शन है वो टिक करना है। Not use to distribute power to a consumer. अब देखिए भाई, थ्री फेज थ्री वायर नॉर्मली आप ट्रांसमिशन में इस्तेमाल करते ही हो। अच्छा जी, ये करते हो। इसके बाद देखिए थ्री फेज एंड फोर वायर, बेटा ये न्यूट्रल में करते, ये न्यूट्रल भी इस्तेमाल हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन में करते हो, अच्छा, और डिस्ट्रीब्यूशन में ही सिंगल फेज डिस्ट्रीब्यूशन में सिंगल फेज टू वायर से काम चला लेते हो, चलाते हो कि नहीं। तो हमारे पास में एक और एक सिस्टम देखने को मिलता है, single phase AC supply using three wire system, बेटा ये वाला, तो ये बन गया हमारा A. Which of the following points should not be given due consideration while selecting the site for a gas turbine plant? पढ़िए जरा। Which of the following points should not be given due consideration while selecting the site for a gas turbine plant? बताइए जी। अरे गैस टरबाइन प्लांट, तो गैस टरबाइन प्लांट क्या जरूरी है लोड से दूर लगाना? ये सारी फैक्टर को देखो। Which of the following point, यानी गैस टरबाइन संयंत्र के स्थल का चयन करते समय जहां लगाना है, निम्नलिखित में से किस बिंदु पर उचित ध्यान नहीं दिया जाना चाहिए? किस पर उचित ध्यान नहीं देना चाहिए? तो सवाल को प्लीज मैं ये कह रहा हूं कि आंसर की के हिसाब से मत चलोगे, एकदम टिक लगा दो। देखो भाई, जहां पर भी हम गैस टरबाइन पावर प्लांट लगाएंगे तो भाई गड्ढा वड्ढा ये सब खोदना, टरबाइन सेट, यानी कि हम ये चाहते हैं कि वहां लेबर आसानी से मिल जाए। अच्छा जी, दूसरी चीज ये है, the bearing capacity of the land should be high, यानी कि लैंड के वजन वगैरह को बियर करने की कैपेसिटी अच्छी होनी चाहिए। अच्छा जी, और ट्रांसपोर्ट की अच्छी सुविधा होनी चाहिए, ये तो बात सही है, ये तो ठीक है। The distance from the nearest power plant, ये हम नहीं देखते, यानी कि ये हमें लगाते समय ये हमारे लिए मेन फैक्टर नहीं था। The distance from the nearest power plant, कि पावर प्लांट के पास में ही लगाओ, ऐसी इसमें कोई कंडीशन नहीं थी। क्यों? आप ऐसा भी हो सकता है ना कि आपने, आपको तो पता नहीं कि आसपास क्या पावर प्लांट था, आप तो अपने पावर प्लांट को लगाने के सुटेबल कंडीशन ढूंढोगे ना भाई। तो यहां पर आ गया देखिए ये ऑप्शन ए।
नेक्स्ट चलेंगे, देखिए सेलेक्ट द इनकरेक्ट। अब ये तो मतलब आप मान लो कि ये इनकरेक्ट वालों ने तो भाई लाइन लगा रखी है सवाल पूछने की, इनकरेक्ट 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 सब यही चल रहा है। एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड के बारे में कथन जो है ना, गलत स्टेटमेंट पकड़ना है। Select the incorrect statement with regard to LED. चलो जी, पहले शुरुआत करते हैं डी से, पहले शुरुआत करते हैं डी से। चले आपको बताना है गलत कथन के बारे में समझना। अच्छा, तो LED are available which emit light in different colour like red, green, yellow and amber. बात सही है, डिफरेंट कलर में अवेलेबल है, हाँ जी सही है। इकोनॉमिकल है, यानी कि जब हम लोग, अ, एलसीडी की बात कर रहे हैं, जब हम सोडियम वेपर लैंप की बात कर रहे हैं, तो इन सबसे एक मिनट, हाँ जी देखो इकोनॉमिकल है, ठीक है।
फिर आता है LED are rugged and therefore withstand shocks and vibrations. फिर आता है LED are suited for large area. तो एक चीज का याद रखिएगा, जब हम लार्ज एरिया जैसे स्टेडियम वगैरह, वहां हम एलईडी यूज नहीं करते, वहां हम सोडियम वेपर वो वाले लैंप यूज करते हैं, तो इसको हम यूज नहीं करते। तो लार्ज एरिया डिस्प्ले के लिए वो सूटेड नहीं है। अब इसमें ये स्टेटमेंट बेटा ऐसा था जो सेट नहीं है, जो कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। अरे मैं यही हूं यार, जो कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, एक बार चेक जरूर करिएगा आप लोग। मेरे हिसाब से इसका बी है, क्योंकि लार्ज एरिया डिस्प्ले के लिए एलईडी एक सही ऑप्शन नहीं है, लाइट इमिटिंग डायोड सही ऑप्शन नहीं है, क्योंकि LED are rugged and therefore withstand shocks and vibration. तो कई बार आप ऐसे देखते हो एलईडी मींस कई बार इंडिकेटर के रूप में भी हम इस्तेमाल कर लेते हैं भाई, तो वाइब्रेशन के लिए अपना लगा के रखते हैं तो ऐसे कोई खराब होने की ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती। ठीक है जी, तो बी इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए था, इसको जरा चेक करिएगा आप। नेक्स्ट आ जाइएगा, फील्ड कॉइल को गिरने से बचाने के लिए। अच्छा, फील्ड कॉइल को गिरने से बचाने के लिए का उपयोग मुख्य रूप से चुंबकीय प्रवाह फैलाने के लिए किया जाता है। बताइए जी, फील्ड कॉइल को ऑप्शन बताइए बेटा कितना होगा। बेटा आ जाओ जरा, field shoe, pole shoe, brush, yoke and commutator. अच्छा, तो ये तो तुमने रट रखा होगा, ब्रश का रोल नहीं, योक कम्यूटेटर का रोल नहीं, तो ये बचा पोल शू है, तो ये तो गलत होना ही नहीं था तुम लोगों का, ऐसे सवाल को तो गलत करना भी नहीं था। भूमिगत केबल बिछाने के निम्नलिखित पारंपरिक तरीकों में से कौन सा आजकल उपयोग नहीं किया जाता है? भूमिगत केबल बिछाने के निम्नलिखित पारंपरिक तरीकों में से बताइए जी, पारंपरिक तरीकों में से किसे इस्तेमाल नहीं करते? रैक एंड क्लीट्स, ग्राउंड में डायरेक्ट बिछा देना, पाइप में रखना, इन्हें करते हैं, लेकिन हम लोग ट्रफ को यूज नहीं करते। जो हमारे ट्रफ्स हैं उनको हम लोग लेंगे नहीं, ट्रफ्स इसको हम लोग यूज नहीं करते। <clears throat> चलिए जल्दी से बताओ अब इनके आंसर, इसे गलत मत करना नालायक हो, जल्दी से बोलो कितना होगा। प्रतीक में से ये, ये स्विच नॉर्मली क्या है, जल्दी से बताओ, ये स्विच नॉर्मली क्या प्रदर्शित करता है? तो ये क्या है, अभी बनवाया था शुरू होते क्लास का, ये था इंटरमीडिएट स्विच। चलिए जी, भूमिगत केबलों को प्रदान किए गए इंसुलेशन में नहीं होना चाहिए।
क्या पूछ रहा है ये? नहीं होना चाहिए। The insulation provide to underground cable should not have high viscosity at working temperature, high resistivity तो चाहिए ना, low absorption of moisture, low thermal coefficient, high viscosity का क्या मतलब है भाई बताओ? हाई विस्कोसिटी का कोई मतलब नहीं, तो भैया यहां पर आ गया आपका ए। नेक्स्ट आ जाओ जरा, टरबाइन के शाफ्ट पर उपलब्ध, जैसे ये कोई टरबाइन की शाफ्ट बनी हुई है, यहां से कुछ पानी आया, तो यहां टरबाइन की शाफ्ट यानी कि ये वाला आउटपुट अपॉन में ये वाला, तो भाई ये टरबाइन की ओवरऑल एफिशिएंसी कहेगा, क्या कहलाएगा बेटा ये? ये टरबाइन की ओवरऑल एफिशिएंसी कहलाएगा। भाई ओवरऑल देखो, टरबाइन के किसी स्टेज की बात नहीं करी, टरबाइन के किसी स्टेज की बात नहीं कर रहा है ये। यहां से the ratio power available at the shaft, इसकी शाफ्ट पर जो पावर अवेलेबल है, और बेटा यहां पर ये जो इनपुट है inlet of the turbine is known as overall efficiency of the turbine. अब इस क्वेश्चंस को आपको गलत नहीं करना चाह, गलत नहीं करना था क्योंकि ये कुछ इजी क्वेश्चंस थे। Magnetization force which is necessary to neutralize completely the magnetism in an electromagnet after the value of magnetization force become zero. The given statement is true for. देखो बेटा, हमें तो यही करना था, यहां से हम इंक्रीज करते हैं। अब हमने मैग्नेटाइजेशन फोर्स अगर जीरो कर दिया, ये बी है सॉरी, यहां बी को जीरो करने के लिए हमें ये लाना है, ठीक है जी। अच्छा, तो इसे हम लोग क्या नाम देंगे? इसे हम लोग नाम देंगे करसिव फोर्स। क्या नाम देंगे? करसिव फोर्स। और ये बेटा जो रिटेन कर रही है वैल्यू, ये कहलाती है रिटेंटिविटी। क्या कहलाएगी बेटा? रिटेंटिविटी। तो ये कहलाएगा coercive force. Is the symbol used for shunt conduct, अब ये भी एक आसान सवाल था, is the symbol used for shunt conductance one of the parameter of electrical transmission line conductor. तो भाई शंट कंडक्टेंस को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? किससे करेंगे? देखिए जी से।
अच्छा, ये भी बहुत बढ़िया सवाल है। और अभी देखो ये वाला सवाल जब मैराथन क्लास भी ली थी, जब मेरा हाथ जला हुआ था उस समय मैंने बेटा ये सवाल आपको उस मैराथन क्लास में भी करा के भेजा था। और किससे है ये? है मेमोरी स्पेसिंग ऑफ पीएलसी। तो कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि program code executive memory, data memory या सिस्टम मेमोरी में होता होगा। जनरली प्रोग्राम कोड स्टोर होता है यूजर मेमोरी में। किसमें? यूजर मेमोरी में। है जी। ए महावीर जी, अरे धरना वरना देने चला जा वहां लखनऊ में। टीजी टू की क्लास इसलिए नहीं ले रहा हूं, बच्चे यहां सर्दी में बैठे हुए हैं, तुम लोग भी थोड़ा कष्ट कर लो। Super tension cable are generally used up to, super tension cable, answer please, super tension cable are generally used up to, तो इससे ज्यादा एक्स्ट्रा हाई टेंशन ईएसटी हो जाता 33 से, ये कितना आ जाएगा 33। एयर ब्रेक, तो जैसे शब्द पढ़ो ना, हर एक शब्द से कुछ ना कुछ पकड़ लो बात। क्या कह रहा है ये? Air brake circuit breaker are use in DC circuit and AC circuit where air at atmospheric pressure is used. अच्छा जी, एयर ब्रेक नॉर्मली कम के लिए इस्तेमाल होता है, एयर ब्लास्ट एक अलग कहानी है। एयर ब्रेक भाई क्लास में भी हमने रफली कई बार बात की है कि एयर ब्रेक की मतलब होता है जो नॉर्मली 11-12 केवी नॉर्मल कम वोल्टेज लेवल के लिए। तो बेटा ये हो गया अपना 12 केवी, तो ये गलत होना ही नहीं था। ये कुछ लाइन से ऐसे सवाल थे जो गलत होने ही नहीं चाहिए थे। अब सवाल पढ़ते समय यदि आप भावनात्मक हो गए, एयर ब्लास्ट पढ़ लिया तो गलत कर लेते, एयर ब्रेक कम के लिए इस्तेमाल होता। The output best suited for both AC and DC output device is. अब the output best suited for both AC and DC, तो भाई एक बात बताओ, जो रिले है, रिले आउटपुट का मतलब क्या है? सर्किट ब्रेकर को कमांड देगा कि भाई अनबैलेंस कंडीशन को डिटेक्ट करके वो खुल जा, बंद हो जा। तो जो output best suited for both AC and DC वो क्या है भैया? Relay output. The mechanical heart of diesel engine is the, अब ये ट्राई करता हूं कि कुछ क्वेश्चंस इस पेपर के बाद में प्रीवियस के रखूं और कुछ थोड़ा मॉडिफाई करके रखूं।
The mechanical heart of a diesel engine is the, तो जैसे हमारा दिल है, हमारा दिल क्या करता है भाई, दिल हमारा, हमारा दिल क्या कर रहा है भाई, हमारे बॉडी के हर हिस्से में ब्लड को भेज रहा है ना, है जी, दिल, दिल की बात चल रही है। तो वैसे ही mechanical heart of diesel engine जो फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है, क्या होगा, fuel injection system. Which of the following, ये भी आसान सवाल था क्योंकि बड़ा नॉर्मल सवाल था कि डीसी शंट मोटर के लिए किस स्टार्टर का यूज करते। तो भाई इसमें 3 पॉइंट तो दिया ही नहीं बच्चों को, और बचा दिया इसने। क्या होता, ये होता है बेटा 4 पॉइंट स्टार्टर। क्या होता है, फोर, 4 पॉइंट स्टार्टर। अच्छा, डीसी सीरीज मोटर के लिए नॉर्मली कौन सा स्टार्टर यूज करते हैं, प्लीज आंसर बेटा, प्लीज आंसर, जल्दी से आंसर करिए। डीसी सीरीज मोटर के लिए कौन सा यूज करोगे, जल्दी से बोलो। डीसी सीरीज मोटर के लिए कौन सा यूज कर रहे हो, जल्दी से बोलो। अबे नालायको, डीसी सीरीज मोटर के लिए कौन सा, तो 2 पॉइंट ये आ जाता डीसी सीरीज मोटर के लिए, ठीक है भाई। अच्छा हम्म देखो क्या है भाई कि वैसे मेरा बहुत बिजी शेड्यूल रहता है, लेकिन मैंने काफ़ी दिन से ये आप लोगों के लिए सोचा हुआ था और मैंने आपको एक दिन कहा भी था कि न्यू ईयर पे, अब देखो अध्यापक दे भी तुम्हें क्या सकता है भाई, किताबों के अलावा, नॉलेज के अलावा, आपको पढ़ाने के अलावा अध्यापक के पास में कुछ है भी नहीं देने के लिए। तो भाई प्यारे बच्चों, अब मेरी तरफ से आप लोगों के लिए न्यू ईयर का एक छोटा सा गिफ्ट ये है, और मैं ये कहूँगा कि इसको बढ़िया शिद्दत और ईमानदारी से आपको अपनाना है।
और वो है क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी है जो आजकल मैंने वैसे पेड कोर्सेज में भी ये चीज़ें करवाई हैं, लेकिन मैंने खुद ये डिसाइड किया है कि एक ही ये सब्जेक्ट मेरी तरफ से आपके लिए एक बहुत बढ़िया गिफ्ट के तौर पे आपको दिया जाएगा। और मेरे प्यारे और टैलेंटेड विद्यार्थियों, मैं बात कर रहा हूं आपके लिए न्यू ईयर गिफ्ट के लिए। 2021 भाई मेरे लिए भी रियल में बहुत चैलेंजिंग गया है, मेरे लिए भी बहुत चैलेंजिंग गया है और आप लोगों के लिए भी मैं कहूँगा कि कई सारे बिंदुओं में चैलेंजिंग रहा है। चाहे वो 2020 पूरा कोरोना में चला गया, आधा 2021 कोरोना में चला गया, वैकेंसी बड़ी लिमिटेड आई है, एसएससी जे डिले हो गया है, डिले का ही बहुत पूरा गायब ही कर दिया है, यूपीपीसीएल में वैकेंसी कट हुई है, तो काफ़ी चैलेंजिंग आप लोगों के लिए भी रहा है और मेरे लिए भी रहा है। कभी चैनल पे स्ट्राइक कर दिया किसी ने, कभी केस कर दिया, कभी हैक कर लिया, तो इस तरह से कई सारे चैलेंजेस तो हम लोगों ने भी फेस किए। तो बेटा अब मेरी ओर से एक मुश्किल सा सब्जेक्ट आपके लिए, लेकिन इसे ये मत बोलना कि जल्दी कर दो, है ना, मतलब कि जल्दी खत्म नहीं, इसको बड़े आराम से मैं पढ़ाऊंगा और आपके वैसे भी भविष्य में बहुत काम आएगा ये सब्जेक्ट। और मैं बात कर रहा हूं बेटा जो आपके कोर्स में आजकल सवाल जहां से आने लगे हैं, हम बात कर रहे हैं सॉफ्टवेयर के लिए। जैसे एक सब्जेक्ट होता है कि नॉर्मल ELECTRICAL ENGINEERING में कौन-कौन से सॉफ्टवेयर यूज होते हैं, तो सॉफ्टवेयर हम जो नॉर्मली अभी पढ़ेंगे बेटा, ये है एक मैटलैब मैट्रिस लेबोरेटरी। तो इसमें कैसे हम लोग सिमुलेशन करते हैं, हमारा एक टूल होता है सिमस्केप, है जी, यहां करते हैं हम लोग सिमुलेशन, किसमें, सिमुलिंक में। प्रोग्रामिंग पार्ट आप लोगों के लिए उतना इंपॉर्टेंट है जितना सिमुलेशन है। दूसरा है बेटा एक सॉफ्टवेयर है होमर, ये भी आजकल माइक्रोग्रिड स्मार्ट ग्रिड बनाने में बड़ा ही बेहतर रोल अदा कर रहा है। ये दो चीजें, और अगर पॉसिबल हुई थी तो एक और तीसरा सॉफ्टवेयर भी। तो भैया मैं ये सॉफ्टवेयर आपको यूट्यूब पर क्लासेस में पढ़ाने वाला हूं। ये मेरी ओर से भैया आप सभी के लिए एक न्यू ईयर गिफ्ट है। अब यही है यही है कि भाई टीचर के पास में आप लोगों को शिक्षा के अलावा देने के लिए, इस शिक्षा के अलावा कुछ है नहीं भाई, तो इसीलिए सॉफ्टवेयर वाले में बच्चों को डाउट भी रहता है और ये आप लोगों के फ्यूचर के लिए भी बहुत काम आएगा। तो याद करोगे आगे फ्यूचर में नौकरी लगने के बाद भी कि हमें गुरुजी ने मैटलैब सिमुलिंक करना सिखाया है। ठीक है, चलिए, thank you very much and all the very best. इसका टाइम आपको न्यू ईयर से पहले मैं दूँगा, लेकिन इस क्लास में आप सभी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा उपस्थिति दर्ज करवानी है। Thank you and all the best. Happy new year to all of you in advance.